हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे logical operator में थर्ड logical operator की, क्योंकि फर्स्ट टू ऑपरेटर तो हम लोग पढ़ चुके हैं। जैसे देखिए एंड ऑपरेटर जो हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ा था, अगर logical operator की हम लोग बात करें, logical operator, ठीक है, तो इसमें एंड ऑपरेटर ऐसे इंडिकेट करते हैं, इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। और ऑपरेटर टू वर्टिकल लाइन से शो करते हैं, इसके बारे में हम लोग लास्ट वीडियो लेक्चर में एग्जाम्पल के साथ डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग थर्ड logical operator की बात करेंगे और थर्ड logical operator क्या है, not operator, that is called not operator. ठीक है, तो नॉट ऑपरेटर को सिंबल से कैसे दिखाते हैं, वो सिंपली एक्सक्लेमेटरी साइन जो होता है इस तरह, this is not operator. This operator reverses the value of the expression it operates. It makes a true expression false and a false expression true. यानी कि जैसे मान लीजिए आपने कोई एग्जाम्पल दिया, आपने कहा कि इसे कोई कंडीशन आपने दी y is less than 10, ठीक, तो इसका मतलब हो गया कि if y is less than 10, लेकिन अगर इसके पहले आप यहाँ पे नॉट ऑपरेटर यूज कर देंगे ये इस तरह, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा कि y not y less than 10, ठीक है, तो यहाँ इसका मतलब हो जाएगा कि not y is less than 10, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि if y is less than 10 the expression will be false. ठीक है, अगर आप इस तरह लिखते हैं, आपने कहा not y is less than 10, अब इस केस में क्या होगा, अगर y की वैल्यू आप 10 से कम देंगे, मान लीजिए आपने कहा 8, 8 is less than 10, तो ये तो ट्रू हुआ है। चूंकि यहाँ पे आपने नॉट ऑपरेटर लगाया हुआ है तो ट्रू जो आना चाहिए था वो हो जाएगा फॉल्स। यहाँ पे हमने कहा इफ y से हमने 8 दिया, और अगर हमने इफ y यहाँ पे y अगर मान लीजिए हमने 12 दिया तो फिर यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा ट्रू। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि नॉट ऑपरेटर क्या करता है, जो नॉट logical operator है ये एक्सप्रेशन की वैल्यू को रिवर्स कर देता है। ठीक है, the not operator is often used to reverse the logical value of a single variable. ठीक है, और सिंगल वेरिएबल के केस में भी, ठीक है, अगर आपने मान लीजिए कहा कि इफ और आपने कहा नॉट और फिर आपने लिखा फ्लैग, इसी चीज को आप दूसरे ढंग से डिफाइन कर सकते हैं। इसी चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि इफ flag is equal to zero, ऐसे। तो इसका मतलब कि जो नॉट ऑपरेटर है वो एक्सप्रेशन की वैल्यू को रिवर्स कर देता है, ठीक। तो ये third type of logical operator है। तो बेसिकली जो तीन logical operator यूज होते हैं, एंड, और और नॉट c language में, उन तीनों के बारे में हमने आपको बता दिया है। अब इसमें बात आती है, अगर मान लीजिए इनमें से दो, तीन, ठीक है, ये सारे ऑपरेटर अगर एक साथ किसी एक्सप्रेशन में यूज हो रहा है तो हम किस ऑर्डर में एग्जीक्यूट करेंगे, तो उस चीज़ को हम कह सकते हैं हिरार्की ऑफ logical operator, ठीक है, that is called hierarchy of logical operators. Logical operators की हिरार्की क्या होती है, किस ऑर्डर में यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो अगर इसके हम मान लीजिए एक टेबल फॉर्म में आपको समझाएं तो से यहाँ पे हमने लिखा ऑपरेटर्स, ठीक, और यहाँ पे हम लिख देंगे टाइप। सबसे पहले हिरार्की में सबसे पहले क्या आता है, नॉट ऑपरेटर। तो इसके हम लिख देंगे ये क्या है, ये है लॉजिकल नॉट, सबसे पहले ये एग्जीक्यूट होता है। उसके बाद मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और मॉडुलस ऑपरेटर। तो हमने कहा मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और मॉडुलस ऑपरेटर, ठीक। तो ये अर्थमेटिक एंड मॉडुलस ऑपरेटर हो गए, तो इसको हम लिख सकते हैं अर्थमेटिक एंड मॉडुलस ऑपरेटर, ठीक। उसके बाद फिर एग्जीक्यूट होगा आपका एडिशन और सब्ट्रैक्शन। तो ये आपको मालूम है कि दिस इज अर्थमेटिक ऑपरेटर। उसके बाद एग्जीक्यूट होते हैं relational operator, less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, ठीक है। तो ये हो गया आपका less than, greater than, less than equal to, greater than equal to. ये जो ऑपरेटर होते हैं ये ऑपरेटर कहलाते हैं रिलेशनल, ठीक। उसके बाद हिरार्की में नेक्स्ट जो आता है आपका वो ये, बल्कि यहीं पे आप लिखिए इक्वल टू और नॉट इक्वल टू, ये क्या होगा, ये सारे रिलेशनल ऑपरेटर हो गए। फिर लॉजिकल एंड ऑपरेटर तो आप लोग पढ़ चुके हैं, ये हो गया लॉजिकल एंड। उसके बाद लॉजिकल और की बात करेंगे तो ये हो गया आपका लॉजिकल और ऑपरेटर। और उसके बाद हम लोग बात करेंगे असाइनमेंट ऑपरेटर की, तो ये इक्वल टू का जो सिंगल इक्वल टू का साइन है ये कहलाता है असाइनमेंट ऑपरेटर।
Assignment operator. तो जो हिरार्की होती है logical operator की किसी भी एक्सप्रेशन में है तो ये इसी ऑर्डर में एग्जीक्यूट होते हैं। सबसे पहले ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, इस ऑर्डर में। और अगर मान लीजिए सेम हिरार्की लेवल वाले हैं तो हम लेफ्ट टू राइट फॉलो करते हैं कि जो पहले लेफ्ट टू राइट में जो पहले पड़ेगा उसको हम एग्जीक्यूट करते हैं। क्लियर? तो ये हो गया आपका हिरार्की ऑफ logical operator. अब इसके बाद logical operator के बाद एक और स्पेशल तरह के ऑपरेटर c लैंग्वेज में यूज होते हैं, वो कहलाते हैं conditional operator. ठीक है, तो conditional operator को अगर हम डिस्कस करेंगे तो चलिए नेक्स्ट उस पर हम लोग बात करते हैं conditional operators क्या होते हैं। तो first we write conditional operator. ठीक है, the conditional operator question mark sign and colon sign are sometimes called ternary operators since they take three arguments. तो conditional operator क्या होते हैं, देखिए क्वेश्चन मार्क और कॉलन ये जब साथ में यूज किए जाते हैं तो ये conditional operator कराते हैं और इनको ternary, they are also known as ternary operator because they need three arguments, they need three arguments, इनको तीन आर्गुमेंट्स की जरूरत पड़ती है, इसलिए ये टर्नरी ऑपरेटर भी कहलाते हैं। ठीक है, तो एक तरह से जब अभी आपको एग्जाम्पल देके समझाएँगे तो एक तरह से ये if else, if then else का रिप्लेसमेंट है। जैसे पहले तो अब इनका जनरल फॉर्म आप देखिए किस तरह से हम इसको जनरल सिंटेक्स में लिख सकते हैं। तो इनका जो जनरल फॉर्म होता है इस, इस ऑपरेटर का, वो ऐसे होता है कि मान लीजिए हमने यहाँ पे लिखेंगे हम एक्सप्रेशन वन, कोई एक्सप्रेशन वन हम लिखेंगे, उसको चेक करेंगे क्वेश्चन मार्क साइन में, और ट्रू होगा तो एक्सप्रेशन टू एग्जीक्यूट होगा और फॉल्स होगा तो एक्सप्रेशन थ्री एग्जीक्यूट होगा, एक्सप्रेशन थ्री। तो देखिए तीन आर्गुमेंट, एक, एक, दो, तीन, तीन आर्गुमेंट यूज होते हैं, इसलिए ये टर्नरी ऑपरेटर कहलाता है। अब इसमें क्या होगा कि यहाँ पे जो हम एक्सप्रेशन लिखेंगे अगर वो ट्रू होगा उसका रिजल्ट तो ये एक्सप्रेशन एग्जीक्यूट होता है, और अगर उसका रिजल्ट फॉल्स होगा इस एक्सप्रेशन का तो ये एक्सप्रेशन थ्री एग्जीक्यूट होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम एग्जाम्पल लेके आपको समझाना चाहें तो मान लीजिए हमने कहा कि सपोज कीजिए हमने दो वेरिएबल डिक्लेयर किए, इंटीजर एक्स कॉमा वाई, ये डिक्लेयर कर दिया। फिर हमने एक्स की वैल्यू एंटर की, तो हमने कहा कि इसे स्कैन एफ किया, scan F percentage D ampersand x, इस तरह। अब हमने कहा कि एक स्टेटमेंट हमने ये दिया कि y equal to x is greater than five, इसको चेक कीजिए, if then else, तो अगर ये ट्रू है तो y में थ्री डाल दीजिए, नहीं तो फॉल्स है तो फोर डाल दीजिए। ये मतलब हुआ इसका। तो इस स्टेटमेंट का मतलब क्या हुआ कि आप x की वैल्यू इनपुट करेंगे और x की वैल्यू जो आपने इनपुट की है वो अगर फाइव से ज़्यादा है, मतलब ये इस, इसका रिजल्ट ट्रू है, तो y में तीन आ जाएगा, और अगर फाइव से कम है तो y में चार आ जाएगा। तो ये यूज होता है conditional operator का। अगर इसी चीज को हम लोग पहले पढ़ चुके हैं if else statement, उससे आप करना चाहेंगे तो आप ऐसे लिखेंगे if x is greater than five, y को क्या दे देंगे थ्री, एल्स तो y को क्या दे देंगे फोर। तो if else statement देने की बजाय आप इस तरह से भी conditional operator का यूज कर सकते हैं। अब इसमें अगर आपको क्लियर हो गया होगा तो ठीक है, नहीं मान लीजिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। सपोज कीजिए से यहीं ले लेते हैं हम लोग, मान लीजिए हमने कहा कि से एक एग्जाम्पल और यहाँ लिखते हैं। हमने कहा कि करेक्टर ए हमने डिफाइन किया प्रोग्राम में, हमने डिफाइन किया करेक्टर ए, ठीक। फिर इंटीजर वाई, इंटीजर वाई हमने डिक्लेयर कर दिया। अब ए की वैल्यू हमने इनपुट किया कीबोर्ड से, तो हमने लिखा scan f percentage C ampersand A. अब करेक्टर की वैल्यू वो ये कह रहा है कि अगर कैपिटल लेटर है यानी करेक्टर वैल्यू पैंसठ से नब्बे के बीच में है तो y में वन इनपुट करो, अदरवाइज जीरो इनपुट करो। तो हम यहाँ एक्सप्रेशन दे देंगे y इक्वल टू, यहाँ चेक करेंगे a is greater than equal to sixty five and a is less than equal to ninety। ये चेक कीजिए, अगर ये ट्रू है तो वन दे दीजिए y में और फॉल्स है तो जीरो दे दीजिए। तो अगर a की वैल्यू पैंसठ से नब्बे के बीच में होगी, 65 से 90 के बीच में, तो क्या होगा, y में वन आ जाएगा, अदरवाइज y में जीरो हो जाएगा। तो ये conditional operator भी आप यूज कर सकते हैं प्रोग्राम को कम से कम लाइनों में बनाने के लिए instead of if else statement. तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट्स, कोई कंफ्यूजन है तो comment लाइन में comment करके पूछिए। और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.